Stock journey में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं शानदार स्टॉक kotak mahindra bank के बारे में। यहां पर हम डिस्कस करेंगे क्या होने वाले हैं इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स, क्या होंगे टारगेट्स एंड क्या स्ट्रेटजी हम लेकर चलें 8 मार्च के लिए। तो शुरू करते हैं दोस्तों, बात करते हैं ट्रेडेड प्राइस के बारे में। तो सत्रह सौ छः रुपये पर ट्रेड करता हुआ स्टॉक नज़र आ रहा है और देखिए डेली चार्ट बेसिस पर लगातार गिरावट यहाँ भी जारी है। बात करते हैं यहाँ पर सपोर्ट की, तो देखिए दोस्तों नीचे की तरफ एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट यहाँ से लेकर चल सकते हैं सोलह सौ साठ रुपये का। ये एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट है दोस्तों, अगर इसको भी ब्रेक कर जाता है स्टॉक तो फिर और नीचे सोलह सौ पचास रुपये की तरफ गिरता हुआ नज़र आ सकता है। तो ये सपोर्ट आप लेकर चल सकते हैं नीचे की तरफ। लेकिन यहाँ से अगर एक अप मूव हमें देखने को मिलती है तो पहला टारगेट जो कि स्टॉक अचीव करेगा वो करेगा सत्रह सौ पचास रुपये का। तो सत्रह सौ पचास रुपये का टारगेट यहाँ से लेकर चलें, सोलह सौ साठ रुपये का सपोर्ट नीचे की तरफ होने वाला है। तो इन दोनों लेवल्स पर आपको बिल्कुल नज़रें बनाकर चलनी है। बात करें क्या स्ट्रेटजी हमें यहाँ पर अपनानी चाहिए और कहाँ पर बनती है एक फ्रेश बाइंग की अपॉर्चुनिटी, तो हमारे हिसाब से दोस्तों अभी तो यहाँ पर फ्रेश बाइंग आपको नहीं करके चलनी चाहिए, क्योंकि जिस प्रकार से सेलिंग प्रेशर स्टॉक पर हावी है गिरावट जारी रह सकती है। तो अभी केवल वेट एंड वॉच की ही स्ट्रेटजी कोटक बैंक में अपनानी है, लेकिन सपोर्ट्स का ध्यान रखना है। सपोर्ट्स ब्रेक होते हैं तो गिरावट देखने को मिल सकती है। तो अभी केवल वेट एंड वॉच की स्ट्रेटजी अपनाएं और आपके पोर्टफोलियो में कोटक बैंक शामिल है तो कंटिन्यू होल्ड रखें। तो यही बताने के लिए हमने वीडियो बनाई थी। यदि आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।